नमस्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, कंटिन्यू करते हैं हमारी डिस्कशन को, जिसमें कि जैसा कि आपको मालूम होगा we are running a crash course जो कि UPSC 2021 के प्रीलिम्स को सोचकर बनाया गया है। तो मुझसे कुछ बच्चों ने पिछली वीडियो में कमेंट सेक्शन में सवाल पूछे कि सर इसका टाइम पीरियड कितना है। तो देखिए, इसका जो टाइम पीरियड है ये बेसिकली पिछले साल के जून से लेकर के इस साल के मई महीने तक के सभी के सभी करंट अफेयर्स आपके साथ कवर करवाए जाएंगे। तो अभी तक जो हम कवरेज कर रहे हैं ये बेसिकली फरवरी महीने तक की है और उसके बाद जो बचे हुए तीन महीने हैं मार्च, अप्रैल और मई की, इसकी हम अपडेशन आपको कुछ समय के बाद कर देंगे, राइट। इसमें ऑलरेडी हमने पॉलिटी के करंट अफेयर्स को शुरू कर दिया था, उसके बाद हमने एनवायरनमेंट के करंट अफेयर्स को भी शुरू कर दिया था, जिसमें कि हमने सेट नंबर वन की जो वीडियो है उसको भी रिलीज़ कर दिया है। मैं आशा करता हूं कि आपने वो वीडियो डेफिनेटली देख ली होगी। एंड सेट नंबर वन में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस और रिपोर्ट्स की बात की है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा रेलिवेंट है। इस सेट नंबर टू में, एनवायरनमेंट के ही सेट नंबर टू में हम एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं, that is the various days and themes, यानी कि जो एनवायरनमेंट के टॉपिक से जुड़े हुए जितने भी दिवस मनाए जाते हैं, फिर भले वो भारत की सरकार के द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाते हों, फिर भले वो अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के द्वारा रखे जाते हों, हम उन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली, ये जो दिवस होते हैं आपको उसमें याद क्या करना है, उनकी थीम क्या होती है, ठीक है। सभी के सभी दिवस की आपको जो डेज हैं वो शायद याद करने मुश्किल हों। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कहूं कि वर्ल्ड वेटलैंड डे किस दिन आता है तो ये बताना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि जी हाँ, ये इस महीने में आता है और उसकी जो थीम है वो सो एंड सो थीम थी इस पर्टिकुलर साल की, यानी कि 2020 की उसकी थीम क्या थी, ये आपको मालूम होना बहुत ही अनिवार्य है। तो इसी चीज़ के साथ अब हम स्टार्ट करते हैं इस सेट नंबर टू को। शुरू करने से पहले एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा कि Pathfinder की एक टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है। अगर आपने इसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो you are missing out on a lot of important things, खास करके जो बच्चे 2021 की प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं, जो कि इस क्रैश कोर्स को भी देख रहे हैं, आपके लिए डेफिनेट है इस टेस्ट सीरीज में हिस्सा लेना और बहुत ही सिंपल है। नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक प्रोवाइड करवाया गया है, जिसमें कि अगर आपको अनलॉक करना है तो ये वाला कोड इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो यहाँ पे विजेता होंगे उनके लिए, टॉप टेन विजेताओं के लिए Unacademy काफ़ी सारे अवार्ड्स भी लेकर आया है। सो जल्दी से इस लिंक पे क्लिक कीजिए और इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज को सब्सक्राइब कीजिए, राइट। सबसे पहले सबसे सबसे इंपॉर्टेंट दिवस, that is the world environment day, ठीक है, विश्व जो वातावरण दिवस मनाया जाता है, इसको लेके यूपीएससी सवाल पूछ भी चुकी है। ये जो बनाया जाता है हर साल जून पाँच को बनाया जाता है और इस साल यानी कि जो अभी बीता हुआ साल है 2020 का, जहां पर भी मैं कुछ नहीं कह रहा हूं वहां पर ऑटोमेटिकली मान लीजिए कि 2020 के साल की बात हो रही है। जहां पर मैं एक्सक्लूसिवली बोल रहा हूं 2021, वहां का मतलब ये होगा कि वो इस साल की थीम आपको बताई जा रही है।
तो जून 5 को ये मनाया जाता है और इसकी जो थीम थी, इसकी थीम थी टाइम फॉर नेचर, और इस थीम का जो मेन फोकस पॉइंट था वो था biodiversity, a concern which is both urgent and existential. इसको आपको ध्यान में रखना है। इसमें इंपॉर्टेंट टू नोट ये भी है कि सिंस 1974 इस दिवस को मनाया जाता है, हर साल 5 जून को इस दिवस को मनाया जाता है। इसमें मैं आपसे दो सवाल पूछता हूं और दोनों के ही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं। दैट इज 2018 और 2019, दोनों की मुझे थीम्स आप बताइए और ये भी बताइए कि दोनों सालों में जो यहाँ पर कंट्री जिसने इसको होस्ट किया था वो कौन सी कौन सी कंट्रीज थी। 2020 की होस्ट करने वाली कंट्री का नाम है कोलंबिया, ठीक है। Colombia is a country in South America और 2018 और 19 की होस्ट कंट्रीज का नाम आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कोरल ट्रायंगल डे के बारे में। This is something which is very very interesting. इस बार ये चर्चा में आया है। 9 जून को ये मनाया जाता है। ऐसा नहीं है कि ये पहली बार मनाया गया है, ये जो है ये वाला दिवस 2012 से मनाया जा रहा है और इसको बनाने वाली जो संगठनें हैं वो सबसे पहले तो है कोरल ट्रायंगल इनिशिएटिव CTI, ये मिलकर बनाते हैं with the World Oceans Day on June 8, ठीक है। तो संगठन बनाने वाला कोरल ट्रायंगल इनिशिएटिव है और जून 8 को मनाया जाता है वर्ल्ड ओशन डे और जून 9 को मनाया जाता है कोरल ट्रायंगल डे। CTI के बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताना चाहता हूं। ये एक बहुपक्षीय पार्टनरशिप है जिसमें कि 6 कंट्रीज इसके मेंबर्स हैं और ये 6 कंट्रीज हैं Indonesia, Malaysia, Philippines, Papua New Guinea जिसको हम PNG बोलते हैं, Solomon Islands and Timor Leste. Important to note, इस पर्टिकुलर कोरल ट्रायंगल इनिशिएटिव में जबकि पापुआ न्यू गिनी जैसी कंट्री भी है, सोलोमन आइलैंड जैसी कंट्री भी है और ऑस्ट्रेलिया जिसके पास दुनिया की सबसे बड़ी ग्रेट बैरियर रीफ है, उसके बावजूद भी ऑस्ट्रेलिया इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव का हिस्सा नहीं है, ठीक है। इस फैक्ट को ध्यान रखना है कि Australia is not a member of the CTI। जो कोरल ट्रायंगल है, it is a vast ocean expanse जो कि ज्योग्राफिकली स्प्रेड करता है across 6 countries in Asia and the Pacific और ये 6 कंट्रीज आपके सामने लिखी गई हैं। Next very very important day, और इस डे से संबंधित एक सवाल आ चुका है, डायरेक्टली इसको लेकर सवाल नहीं आया है। World Day to combat desertification and drought, ये वाला जो दिवस है ये मनाया जाता है 17 जून के दिन। तो इस दिवस की जो थीम थी वो थी food feed fibre, the links between consumption and land, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान रखना है। ट्रिपल एफ के नाम से इसकी थीम थी फूड फीड फाइबर, और इसकी सबसे खास बात यह है कि ये वाला जो दिवस है 1995 से मनाया जा रहा है और किस चीज़ को कमेमोरेट करता है ये, जब एक यूएन कन्वेंशन साइन करी गई थी टू कॉम्बैट डेजर्टिफिकेशन, आपको मालूम होगा यूएनसीसीडी के नाम से इसको जाना जाता है, और इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को लेके सवाल आ भी चुका है। तो इसी चीज़ को कमेमोरेट करने के लिए, याद करने के लिए हर साल 17 जून को ये वाला दिवस मनाया जाता है। इंटरेस्टिंगली 17 जून को वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे भी मनाया जाता है, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं।
Next is global tiger day, July उनतीस, ठीक है। तो अब जून से हम जुलाई में आ गए हैं, ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई को मनाया जाता है। इसमें आपको मालूम होना चाहिए, सबसे पहले तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि इंडिया की जो लेटेस्ट काउंटिंग हुई है 2018 के सेंसस के अनुसार, जो मैं टाइगर्स के सेंसस की बात कर रहा हूं, उसमें जो लेटेस्ट काउंटिंग हुई है उसके अनुसार भारत में कितने टाइगर्स आज की डेट में अवेलेबल हैं। एग्जैक्ट नंबर आपको बताना है कि एग्जैक्ट नंबर 2018 में क्या रहा। इसमें जो ये वाला दिवस था ये सबसे पहली बार बनाया गया था 2010 में, जब जुलाई 29 को समिट हुआ था Saint Petersburg tiger summit. Saint Petersburg एक बहुत ही बड़ा शहर है, नामी शहर है रशिया का, जहां पर जो 13 की 13 टाइगर रेंज कंट्रीज हैं उन्होंने साथ में बैठक करी थी, जब उन्होंने ये फाइनलाइज किया था कि हमें 2022 में जाके जो टाइगर्स की पॉपुलेशन है, जो वाइल्ड टाइगर्स की पॉपुलेशन है, उसको हमें दो गुना करना है। इसमें जो 13 टाइगर रेंज कंट्रीज आती हैं वो आपके सामने हैं, India, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, Indonesia, Laos, उसके बाद Malaysia, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand and Vietnam. Important to note, आज की डेट में जो 70% of the world population of tiger है वो केवल और केवल भारत में ही पाई जाती है। वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, इसकी थीम और इसको कौन कंडक्ट करवाता है। इसका डेट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला जो बायोफ्यूल का दिवस था इसकी थीम थी बायोफ्यूल्स टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। इसको बनाया जा, बनाया गया था 10 अगस्त के दिन और इसको सेलिब्रेट करवाया गया था by the ministry of petroleum and natural gas और इसको 2015 से बनाया जा रहा है। In fact just a couple of days ago मैंने एक वीडियो बनाई थी Pathfinder पर जिसमें हमने बात करी थी फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स के बारे में, और वो जो फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल्स हैं वो भी कहीं ना कहीं बायोफ्यूल्स को ही प्रमोट करने के लिए सरकार ने उसकी बात आगे बढ़ाई है। तो वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, बच्चे गलती क्या करेंगे कि इसको कंडक्ट किया जाता है ministry of environment and forest के द्वारा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसको कंडक्ट करने वाली जो मिनिस्ट्री है that is ministry of petroleum and natural gas. Next, international day of clean air for blue skies, इसको कंडक्ट किए जाने वाला जो डेट है वो दैट इज सितंबर 7 और इसकी जो थीम, इसका जो विषय था that was clean air for all. और इसमें भी आपको ध्यान क्या रखना है, the union minister of environment, forest and climate change chaired a webinar of the international day of clean air for blue skies. तो इसको लेकर हमारे जो मंत्री हैं, यूनियन मिनिस्टर हैं एनवायरनमेंट के, उन्होंने भी इसमें हिस्सा लिया था, ठीक है। नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन इसकी थीम को आपको ध्यान रखना है, क्लीन एयर फॉर ऑल इसकी पर्टिकुलर थीम थी। International day for preservation of the ozone layer, तो ओजोन लेयर को कमेमोरेट, को याद करने को, बचाने के लिए, उसका संरक्षण करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय दिवस बनाया जाता है। 16 सितंबर को ये वाला डेट बनाया जाता है। इसमें इंपॉर्टेंट टू नोट क्या है, basically this day commemorates the drafting of the Montreal protocol. Again Montreal protocol को लेके सवाल आ चुका है on substances that deplete the ozone layer. Montreal protocol में एक अमेंडमेंट भी हुई थी जो कि आपको ध्यान होनी चाहिए, द किगाली अमेंडमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों चीज़ों को ध्यान रखिए, Montreal protocol and the Kigali amendment. And 16 September की बात है जब वियना कन्वेंशन पिक्चर में आई थी and the Montreal Protocol became the first treaties in the history of the UN to achieve universal ratification, यानी कि सभी के सभी कंट्रीज के द्वारा इसको रैटिफाई किया गया था जिन्होंने भी इसके ऊपर साइन किया था। ग्रीन कंज्यूमर डे, ये वाला जो ग्रीन कंज्यूमर डे है ये उतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसकी डेट को जान लीजिए, सितंबर 28 के दिन इसको बनाया जाता है। Focuses primarily on awareness raising and the importance of recycling, reusing and reducing waste material. तो इसमें जनता में जागरूकता फैलाई जाती है, जनता में जागरूकता को बढ़ाया जाता है कि आप किस तरीके से वेस्ट मटेरियल को रिड्यूस कर सकते हैं, रिसाइकलिंग और रीयूजिंग कर सकते हैं। World Habitat Day very very important, इसको मैं यहाँ पर टू स्टार्स देना चाहूँगा। इसको लेकर सवाल डेफिनेटली आ सकता है। पाँच अक्टूबर के दिन मनाया जाता है। इसकी थीम भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी थीम थी housing for all a better urban future. ठीक है, तो आज की डेट में जितनी हम बातचीत स्मार्ट सिटीज़ की होती है, अमृत मिशन की होती है, इन सब चीज़ों के चलते वर्ल्ड हैबिटेट डे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। UN designated the first Monday of October of every year as the World Habitat Day to reflect on the state of our towns and cities. तो बेसिकली इसमें डेट उतनी रेलेवेंट नहीं है क्योंकि ये हर अक्टूबर के जो पहला सोमवार होता है उसके दिन मनाया जाता है, लेकिन इसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, housing for all a better urban future. और कंडक्ट करने वाला संगठन कौन है? संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाता है। World Migratory Bird Day, World Migratory Bird Day 10 अक्टूबर को बनाया गया था। बर्ड्स कनेक्ट आवर वर्ल्ड के हिसाब से इसकी थीम थी और ये साल में दो बार मनाया जाता है सिंस 2018। एक बार ये मनाया जाता है मई के महीने में और एक बार ये मनाया जाता है अक्टूबर के महीने में। ठीक है, तो हर एक बार की इसकी जो थीम होती है वो अलग होती है, लेकिन जो हम थीम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं ये बेसिकली अक्टूबर 2020 की थीम है जिसका विषय था birds connect our world. Migratory birds वो होते हैं जो कि एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते रहते हैं during the changes of seasons. तो जिस हिसाब से अगर मान लीजिए सर्दी गर्मी के हिसाब से, स्प्रिंग ऑटम के हिसाब से ये लोग अपनी लोकेशन को चेंज करते रहते हैं जहां पर जाके ये ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करते हैं। World Wetland Day very very important, February second को बनाया जाता है, जस्ट अभी कुछ ही दिन पहले बनाया गया था और इस बार की जो थीम थी वो बड़ी ही सिंपल थी, वेटलैंड एंड वाटर। ठीक है, तो आप इसको याद कर सकते हैं डब्ल्यू स्क्वायर के आसान तरीके से। और इसमें जो ये सेकेंड फरवरी इसलिए रखी गई थी दिन because Ramsar Convention was signed on second February 1971। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछता हूँ, रामसर का जो शहर है ये दुनिया में कौन से देश में लोकेटेड है? तो जिस दिन ये रामसर कन्वेंशन साइन किया गया था उसी दिन जो है वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है। World Wildlife Day again important to note, इस बार का जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे था जस्ट अभी बनाया गया है, मार्च तीन की बात है। फॉरेस्ट एंड लाइवलीहुड इसका विषय रहा, सस्टेनिंग पीपल एंड प्लैनेट इसका विषय रहा। Important points to note, the UN aims to highlight the significance कि किस तरीके से जो आपके फॉरेस्ट होते हैं, जो वन होते हैं, किस तरीके से कई सारे समुदायों को ये आजीविका प्रोवाइड करते हैं और इसीलिए हमें इनकी संरक्षण करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान देने वाली बात ये थी कि even though World Wildlife Day है, लेकिन फोकस जो था वो मेजरली इस बार फॉरेस्ट और लाइवलीहुड के ऊपर था। ठीक है, तो वाइल्ड लाइफ का मतलब केवल ये नहीं है कि वहाँ पर केवल और केवल हम जीव जंतुओं के ऊपर ही जो है फोकस करेंगे, केवल प्रजातियों के ऊपर ही फोकस करेंगे। It can even focus on the forest and the livelihoods की वहाँ पर जो रहने वाले लोकल कम्युनिटीज़ हैं वो किस तरीके से प्रभावित होते हैं। इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट, अब देखिए ये थोड़ा ध्यान से, जो आपका वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे था इसकी थीम अलग थी, फॉरेस्ट के साथ जुड़ी हुई थी, लेकिन इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट की जो थीम थी इसकी थीम थी birds, forest restoration a path to recovery and wellbeing. ठीक है, ये इक्कीस मार्च को बनाया गया था, लेकिन ये उतना रेलिवेंट नहीं है। World wildlife day is much more relevant. International snow leopard day ये 23 अक्टूबर को बनाया गया था और इसमें वो सभी कंट्रीज जैसे कि टाइगर रेंज कंट्रीज हैं, उसी प्रकार स्नो लेपर्ड की भी रेंज कंट्रीज हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं इंडिया है, नेपाल है, भूटान है, चाइना है, मंगोलिया है, रशिया है, पाकिस्तान है, Afghanistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan and Uzbekistan. ठीक है, तो आपकी जो पांच सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स हैं उसमें से तुर्कमेनिस्तान को निकाल दीजिए, बाकी चारों की चारों जो सेंट्रल एशियन के रिपब्लिक कंट्रीज हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। और टाइगर रेंज में तेरह कंट्रीज थी, स्नो लेपर्ड रेंज में बारह कंट्रीज आती हैं। और यहाँ पर the snow leopard day it came into being on twenty third October two thousand thirteen, यानी कि 2013 में इसको पहली बार बनाया गया था, जब ये यहाँ पे समझौता किया गया था कि हम स्नो लेपर्ड्स की कंजर्वेशन करना चाहते हैं। International day for biological diversity ये मई बाईस को बनाया गया था, पिछले साल की बात है। इसकी जो पिछले साल की थीम थी our solutions are in the nature, ठीक है, नॉट वेरी रेलेवेंट, लेकिन इसमें आपको थोड़ा ध्यान देना होगा कि ये वाला जो दिन था ये सन 2000 में इसको डिक्लेयर किया गया था, घोषणा की गई थी कि हम इस दिन को बनाया जाएगा। The UN General Assembly adopted twenty second May as IDB in order to commemorate the adoption of the text of convention by the Nairobi Final Act of the Conference for the adopt, adoption of agreed text of the Convention of Biological Diversity. इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो जो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट कन्वेंशन मानी जाती है, मैं समझता हूं कि रियो समिट के बाद सबसे इंपॉर्टेंट कन्वेंशन आपकी मानी जाती है convention on biological diversity. Rio summit के साथ जुड़ी हुई कन्वेंशन का नाम क्या है? यूएनएफसीसी। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट आपकी कन्वेंशन आती है यूएनसीबीडी। तो सीबीडी के साथ जुड़ा हुआ यह दिवस है international day for biological diversity, जो कि मई बाईस को मनाया जाता है। नेक्स्ट इज अर्थ डे और उसके साथ ही है अर्थ आवर। दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ध्यान देने वाली बात क्या है, अर्थ डे जो है ये अभी आने वाला है, अप्रैल बाईस को मनाया जाएगा, ठीक है। और इसमें ये चीज़ अलग है, बहुत ही ध्यान से सुनिए, ये वाला जो दिवस है इसको 1970 से मनाया जा रहा है। इनफैक्ट जो हाल ही में बहुत ही लैंडमार्क पेरिस अग्रीमेंट जो साइन किया गया था वो अप्रैल बाईस के दिन ही साइन किया गया था। दिसंबर के महीने में, दिसंबर 2015 के महीने में पेरिस अग्रीमेंट का समझौता फाइनलाइज किया गया था, लेकिन अप्रैल 2016 के महीने में पेरिस अग्रीमेंट के ऊपर साइन करा गया था। और इसीलिए ये वाला अर्थ डे थोड़ा रेलेवेंट बन जाता है। अर्थ डे आज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिवस माना जाता है। अर्थ आवर अलग है जो कि जस्ट अभी अभी होकर गया है last Saturday of the March, और कई सारे लोगों ने इसको बनाया भी था। इट एनकरेजेस पीपल, इसमें क्या होता है कि इसमें लोगों को ये कहा जाता है जिन भी कंट्रीज ने इसको साइन किया है कि आपको अपने अपने टाइम के हिसाब से, लोकल टाइम के हिसाब से रात को साढ़े आठ से लेकर साढ़े नौ बजे तक सभी की सभी लाइट्स को स्विच ऑफ करना होता है। ठीक है, इसको लेके यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है। 2014 या 15 में सवाल आया था रिगार्डिंग अर्थ आवर। ये थे आपके सभी के सभी इंपॉर्टेंट डेज एंड जो दिवस थे आपको याद होने चाहिए, आपको मालूम होने चाहिए। जाते जाते एक दो चीज़ें और जान लीजिए, एक दो इंपॉर्टेंट चीज़ें। UN decade on ecosystem restoration, ये जो यूएन डेकेड थी बेसिकली यूएन ने अभी यूएनजीए ने प्रोक्लेमेशन करी है 2021-2030 की जो हमारा दशक है इसको हम कह रहे हैं the decade on ecosystem restoration, यानी कि हम पूरे के पूरे इकोसिस्टम को दोबारा से रिस्टोर करना चाहते हैं, जो भी डैमेजेस हो चुके हैं उसको हम ठीक करना चाहते हैं। It is the process of assisting the recovery of an ecosystem which has been degraded, damaged और डिस्ट्रॉयड। किसी भी तरह का इकोसिस्टम अगर उसके ऊपर किसी भी प्रकार की हानि पहुंची है तो उसको ठीक करने का दारोमदार बेसिकली यूएन ने पूरे के पूरे दशक को दे दिया है कि हम इस पूरे दशक में इस चीज़ के ऊपर फोकस करने वाले हैं। इसके बाद सुपर ईयर फॉर बायोडाइवर्सिटी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपके साथ अभी अभी डिस्कस किया, UNCBD convention on biological diversity. तो जो ईयर 2020 है इसको घोषित किया गया है super year for biodiversity because यहाँ पर जो स्ट्रैटेजिक प्लान फॉर बायोडाइवर्सिटी बनाया गया था एज पर द सीबीडी, इसमें आपको मालूम होगा आईची टारगेट्स दिए गए थे। ये जो 20 ग्लोबल आईची टारगेट्स थे ये खत्म हो चुके हैं 2020 में और इसीलिए इस साल को नाम दिया गया सुपर ईयर फॉर बायोडाइवर्सिटी। जाने से पहले बताना चाहूँगा, Unacademy आप सभी विद्यार्थियों के लिए लेकर आया है UPSC CSE का comprehensive GS course. It is the most comprehensive course जो कि आपको अभी आज की डेट में अवेलेबल करवाया जा रहा है। यदि आप लोग 2021 की जगह 2022 की या फिर 23 की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा कोर्स है, जिसमें कि आपके पास दो तरह की ऑप्शंस अवेलेबल करवाई गई हैं। पहला है प्लस ऑप्शन, दूसरा है आइकॉनिक ऑप्शन। यदि आपको लगता है कि आपको एक पर्सनल मेंटर की ज़रूरत है और आपको साथ में क्वेश्चन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी है तो आपको आइकॉनिक ऑप्शन चूज़ करनी चाहिए। इसमें मेरी सलाह आपसे ये रहेगी कि कम से कम आपको एक साल की Subscription परचेज कर लेनी चाहिए। हाँ, अगर आप प्लस कोर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन महीने की, छः महीने की, नौ महीने की Subscription भी अवेलेबल हैं डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट। और इसमें आपके लिए ई एम आई ऑप्शंस भी अवेलेबल करवाई गई हैं। अगर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट चाहते हैं तो नीचे दिया गया कोड इस्तेमाल करना है ANIUPSC। इसके अलावा आप अनी टेन कोड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके माध्यम से आपको straight away ten percent discount available करवा दिया जाएगा। अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि स्टेट पीसीएस हुआ, जिसके लिए अगेन ये पूरा का पूरा क्रैश कोर्स बहुत रेलेवेंट है, तो उस केस में भी आप यहाँ पर दिए गए प्राइसेस को टेन परसेंट से डिस्काउंट ले सकते हैं अगर आप ये वाला कोड इस्तेमाल करते हैं, या फिर अनी टेन कोड भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। With that I take your leave. Thank you for listening. Stay tuned and stay safe.